कोरोना के बढ़ते मामले को ध्यान में रखते हुए केंद्र से जारी गाइडलाइन के बाद उत्तर प्रदेश सरकार नाइट कर्फ्यू लगाने के अलावा भीड़ भाड़ को सीमित करने से संबंधित एडवाइजरी जारी कर सकती है। उत्तर प्रदेश में इन दिनों कोरोना संक्रमण के मामलों में तेजी से बढ़ोतरी हो रही है। यदि हम पाँच दिनों की बात करें तो प्रदेश में 128 लोगों की जांच रिपोर्ट पॉजिटिव मिली है। वहीं रिकवर होने की संख्या इसके आधे से महज कुछ अधिक है। वहीं दो omicoron वेरिएंट से संक्रमित मरीज भी पाए जा चुके हैं। प्रदेश में अब तक तीन राउंड में भेजे गए नवासी सैंपल की जीनोम सीक्वेंसिंग रिपोर्ट आ चुकी है, जिनमें दो में omicoron की पुष्टि हुई है। यूपी के महानिदेशक चिकित्सा डॉक्टर वेदव्रत सिंह के मुताबिक दोनों ही संक्रमित महाराष्ट्र से gajiabad आए थे और दोनों ही कोविड निगेटिव आ चुके हैं। उन्होंने दावा किया कि संपर्क में आए सभी मरीजों की कॉन्ट्रैक्ट ट्रेसिंग की जा चुकी है और वे भी निगेटिव ही रहे। मंगलवार को प्रदेश में 24 घंटे में एक लाख इक्यावन हजार छह सौ सतासी सैंपल की जांच हुई, जिसमें कोरोना संक्रमण के 23 नए मामले सामने आए हैं। वहीं इस दौरान कोरोना से ठीक हुए लोगों की संख्या 15 रही। सबसे ज्यादा पाँच मरीज गौतम बुद्ध नगर में मिले हैं। यूपी में यदि कोरोना वैक्सीनेशन की बात करें तो यह आंकड़ा 19 करोड़ के करीब है। बुधवार सुबह तक यहां 18 करोड़ अठासी लाख छत्तीस हजार पाँच सौ चौरासी वैक्सीन की डोज लगाई जा चुकी है। इनमें से 12 करोड़ इकतीस लाख तिहत्तर हजार चार सौ चार को पहली डोज, वहीं छः करोड़ छप्पन लाख तिरसठ हजार एक सौ अस्सी को दोनों डोज लग चुकी है। मंगलवार को प्रदेश में एक दिन में बारह लाख पचासी हजार नौ सौ छियानवे लोगों की वैक्सीन की डोज लगी है। लाइव इंडिया के लिए lucknow से शुभम मिश्रा की रिपोर्ट।